Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths, जहां मैं अपलोड करता हूं BSc मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स से रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स। इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम यहाँ पे Real Analysis के इस टॉपिक के बारे में, जिसमें हम बात कर रहे हैं यहाँ पे Riemann Integration की Necessary and Sufficient Conditions के बारे में। तो बेसिकली पूरी थ्योरम का यहाँ पे प्रूफ करवाने वाला हूँ। Necessary and Sufficient Condition वाली जो थ्योरम्स होती है बहुत इंपॉर्टेंट होती है, और ये इस रिजल्ट का यूज हम आगे क्वेश्चंस में भी करते हैं। और जब ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है तब हम आगे Riemann Integration के लिए सॉल्व करते हैं कि अपर Riemann Integration और लोअर Riemann Integration अगर इक्वल है, and then we can say that it the the function will be the Riemann integrable. Okay, तो बेसिकली यहाँ पे हमें यहाँ पे देखना है कि Necessary Sufficient Condition क्या होती है। So let f be a real valued function defined on an interval a b, then prove that f is Riemann integrable over ab if and only if given epsilon is greater than 0, then there exists the partition P. अब देखो ये कह रहा है कि जो UPF होता है अपर डार्बॉक्स सम और लोअर डार्बॉक्स सम का जो डिफरेंस होता है वो ऑलवेज ग्रेटर देन 0 यानी कि पॉजिटिव होना चाहिए या 0 हो सकता है, और वो हमेशा एप्सिलॉन से छोटा होना चाहिए, जो भी आपको उस पार्टीशन का एक एप्सिलॉन गिवन होता है। तो बेसिकली अगर हम इसको प्रूव करना है तो हमें इसको दो तरह से प्रूव करना पड़ेगा। पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इसको रिमा, इसको यहाँ पे Riemann Integration कंसिडर करना पड़ेगा, यानी कि Necessary Condition देखना पड़ेगा। तो Necessary Condition अब हम यहाँ पे क्या ले रहे हैं, जो है वो Necessary Condition का मतलब अगर ये होगा तो वो Riemann Integration होगा, ऐसा हमें प्रूव करना है। ठीक है, यहाँ पे आपको जो Necessary Condition है उसमें हम, हम देखेंगे कि ये जो है कंडीशन उसके लाइक ये होने पे आपको Riemann Integration मिलेगा। अब दूसरे में क्या देखेंगे, Riemann Integration है तो ये होगा, ऐसा हम यहाँ पे देखेंगे। ठीक है, एक सेकेंड, मैंने उल्टा बोल दिया यहाँ पे। Necessary Condition जो होगी उसके अंदर क्या करना है आपको, यहाँ पे Riemann Integration में ये चीज आपको निकालनी है, ये चीज प्रूव करनी है, यानी कि जब ये होगा तो Riemann Integration होगा। ठीक है, अब हमें क्या शो करना है, टू शो दैट अगर आपके पास में लाइक फंक्शन जो है वो Riemann integrable है, क्या लेट कर रहे हैं, Riemann integrable है फंक्शन हमारा। तो फर्स्ट हम बात कर रहे हैं यहाँ पे Necessary Condition. तो Necessary Condition, Necessary Condition में क्या देख रहे हैं कि अगर आपका function is the Riemann integrable, this is the notation of Riemann integrable, और फंक्शन आपका Riemann integrable है, देन टू शो, अब हमें यहाँ पे शो करना है, देन टू शो, हमें यहाँ पे क्या शो करना है कि ये जो आपका अपर Riemann अपर डार्बॉक्स सम है that is UPF minus LPF is always less than epsilon and is greater than zero. तो यहाँ पे अगर ये Riemann integrable है तो इसका मतलब क्या होता है, अगर कोई फंक्शन जो होता है f is Riemann integrable on a b, तो इट मीन्स दैट कि इसका जो अपर Riemann Integration है f of x d x that is equals to lower Riemann Integration f of x d x, and इसको हम in general a b f of x सीधा नॉर्मल जो इंटीग्रेशन होता है डेफिनेट इंटीग्रल की फॉर्म में लिखते हैं इसको। देन बाय डार्बॉक्स थ्योरम हमारे पास में एक रिजल्ट होता है जिसका प्रूफ हमने प्रीवियस वीडियो में कर रखा है, बाय यूजिंग।
The results of the results of Darboux sum results of Darboux theorem तो जो डार्बॉक्स थ्योरम की जो है, उसके रिजल्ट्स हम यहाँ पे लिखते हैं। बेसिकली रिज़ल्ट में आपको क्या ध्यान रखना है कि यूपीएफ जो होता है, वो ऑलवेज लेस देन होता है। Upper Riemann integration of f of x d x में आप कोई भी एप्सिलॉन बाई टू कोई भी एप्सिलॉन यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो मैं एप्सिलॉन बाई टू ऐड कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है? तो epsilon by two epsilon by two plus हो जाएगा। नहीं तो क्या होगा फिर वो वहाँ पे अगर मैं एप्सिलॉन करूँगा तो टू एप्सिलॉन हो जाएगा। बेसिकली बात वही है, ठीक है? तो ये क्या हो जाएगा? इक्वेशन नंबर टू हो जाएगा। सेकंड हम बात कर रहे हैं, इसी का एक रिज़ल्ट होता है एलपीएफ जो होता है वो ग्रेटर देन होता है lower Riemann integration f of x d x plus ये हो जाएगा epsilon by two equation number three. Okay now अब हमें क्या करना है यहाँ पे? जब हम यहाँ पे इसके लिए जारी, ये जो सारे रिज़ल्ट है वो लिख दिए। अब पार्टीशन देखना है अपने को यहाँ पे। तो पार्टीशन देखना है, इसका मतलब क्या हो जाएगा कि P belongs to partition A B and जो इसका लेंथ है यहाँ पे basically length is less than delta. Now अब देखो from equation number one from equation number one and two तो ये आपके पास में क्या है? Upper Riemann sum sorry upper Riemann integration upper Riemann integration जो है वो क्या है? इक्वल है इन सब के और ये upper Riemann integration greater than है यूपीएफ का। तो इट मींस ये जो होगा वो क्या हो जाएगा? ग्रेटर देन हो जाएगा। इट मींस इससे हम क्या लिख सकते हैं कि यूपीएफ इन सबसे छोटा होगा लेस देन यहाँ पे क्या हो जाएगा? A B f of x d x plus क्या हो जाएगा यहाँ पे? एप्सिलॉन बाई टू हो जाएगा। ठीक है एफ़ ऑफ़ एक्स और ये अपर रिमान सम हो जाएगा। ठीक है, ये यहाँ पे एक सेकेंड तो रिज़ल्ट हो गया ना, एक सेकेंड इक्वेशन नंबर वन और टू से एप्सिलॉन बाई टू हो जाएगा। ओके अपर रिमान में एप्सिलॉन यूपीएफ जो है वो अपर रिमान में एप्सिलॉन हो जाएगा, क्योंकि ये सारे बराबर है ना। और from equation number one and three पहले तो एक बार क्या देखा हमने, इससे और इससे देखा। अब हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं कि एलपीएफ जो होगा वो क्या होगा, greater than lower Riemann integration of f x d x. और यहाँ पे एक सेकेंड, मैंने यहाँ प्लस लिख दिया, ये माइनस होगा, ठीक है, यहाँ पे ये लोअर के अंदर ये माइनस होता है, सॉरी फॉर दैट, लोअर में ये माइनस हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये minus epsilon by two. So this is equation number five and equation number six. Now अब हम क्या कह सकते हैं यहाँ पे, इक्वेशन जो है हमारे पास, एक सेकेंड, फोर फाइव है ना, equation number four and equation number five. Now अब देखो जो हमारे पास, अगर मैं इन दोनों को माइनस कर देता हूँ, मुझे क्या करना है, प्रूफ क्या करना है, देखो प्रूफ क्या करना है, इनका माइनस, इनका दोनों का डिफरेंस लेना है यूपीएफ और एलपीएफ का। तो क्या कर देंगे, इसको अगर मैं माइनस से मल्टीप्लाई करता हूँ, LPF is greater than, sign change हो जाएगा, ये हो जाएगा Of d x minus epsilon by two ये इक्वेशन नंबर सिक्स है। फोर में से इक्वेशन नंबर सिक्स को ऐड कर दो। Now by equation number six and four क्या हो जाएगा? UPF minus LPF is less than ये क्या हो जाएगा? अपर माइनस लोअर तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा? अपर माइनस लोअर और ये हो जाएगा, जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पे आपके पास में आ जाएगा एक सेकेंड ये सारे तो बराबर है ना यार, ये सारे तो बराबर है तो यहाँ से क्या हो जाएगा? ए बी बार अच्छा एक काम कर सकते हैं हम यहाँ से, क्या कर सकते हैं कि जब ये रिमान इंटीग्रेबल है ना तो अपर वाला लोअर के इक्वल है तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे? अपर वाला लोअर के इक्वल है ना तो हम इसको लोअर लिख देंगे। इसको लोअर लिख देंगे, या फिर एक काम करो, दोनों को रिमान इंटीग्रेशन ही लिख दो। दोनों को सिंपल रिमान इंटीग्रेशन, क्योंकि जब ये बराबर है ना, भाई देखो ये वाली चीज इसके बराबर हो गई, ये इसके बराबर हो गई, तो आप इसको इन जनरल ये लिख सकते हो दोनों की जगह पे। तो दोनों की जगह पे हमने रिमान इंटीग्रेशन लिख दिया, तो दोनों की जगह रिमान इंटीग्रेशन होने से क्या हो गया, ये टर्म इसमें से लेस इसको इसमें ऐड कर रहे हैं ना, this is also Riemann integration. हम सिक्स एंड इससे बात कर रहे हैं, तो ये टर्म एंड ये टर्म कैंसिल हो जाएगा और ये और ये ऐड हो जाएगा, माइनस है इसलिए, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे ऐड होने पे मैं इसको ऐड कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे आ जाएगा आपके पास में एप्सिलॉन और ये हो जाएगा, अच्छा इसको पूरे को माइनस कर रहे हैं तो यहाँ पे प्लस आ जाएगा, यहाँ पे प्लस आ जाएगा, ये टर्म कैंसिल हो जाएगा और वो, तो epsilon by two epsilon by two क्या हो गया, लेस देन एप्सिलॉन, और एप्सिलॉन खुद कैसा है, ग्रेटर देन जीरो, और हमारे पास में एक यहाँ पे एक जो है रिजल्ट होता है, उस रिजल्ट को ध्यान रखना, क्योंकि अब एप्सिलॉन से छोटा तो हमने इसको कंसिडर कर लिया, लेकिन ये प्रूफ नहीं हो रहा कि अभी जीरो से बड़ा होगा, तो क्या करना पड़ेगा आपको यहाँ पे यूपीएफ है ना, यूपीएफ जो होता है वो ऑलवेज एलपीएफ से बड़ा होता है, तो इसका मतलब क्या हुआ, यूपीएफ में से एलपीएफ को लेस करेंगे तो जीरो से तो बड़ा ही होगा ना, तो क्या हो जाएगा, this is always greater than zero, UPF minus LPF is less than epsilon. ऐसे हम क्या कर सकते हैं, इसकी जो नेसेसरी कंडीशन है उसको यहाँ पे प्रूफ कर सकते हैं। This is very easy. तो आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है। यहाँ पे जो आप ये रिजल्ट डार्बॉक्स वाले जो रिजल्ट देख रहे हैं ना, इसमें जब ये बराबर हो जाएंगे डार्बॉक्स वाले रिजल्ट में, ये बराबर हो गए, इसका मतलब क्या हुआ, बराबर होने पे यहाँ पे ये जो है वो इसकी जगह सिंपल रिमान इंटीग्रेशन लिख देंगे। इन दोनों रिमान इंटीग्रेशन का क्या करना है आपको, यहाँ पे आगे साइन चेंज करना है, इधर साइन चेंज करके ऐड कर दो तो ये वो टर्म, ये टर्म आगे उससे कैंसिल हो जाएगा और ये epsilon by two epsilon by two add होकर एप्सिलॉन हो जाएगा। इसीलिए हमने एप्सिलॉन बाई टू लिया है, आप यहाँ पे एप्सिलॉन भी ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नाउ अब आते हैं यहाँ पे इसकी Sufficient Condition. ये तो होगी Necessary Condition कि अगर ये होगा तो मतलब Riemann Integration है तो उसका मतलब ये तो होगा, ये Necessary Condition. Now come to the Sufficient Condition. बात करते हैं यहाँ पे हम Sufficient Condition के बारे में। Sufficient Condition है कि अगर ये हो गया तो Riemann Integration हो जाएगा। It means let epsilon is greater than zero, there exist P partition of A B such that, यहाँ पर हम कंसिडर कर रहे हैं कि अगर ये जीरो से बड़ा है UPF minus LPF and epsilon से छोटा है, then हमें क्या प्रूफ करना है? This is equation number seven लिख देते हैं। By upper Riemann integration and lower Riemann integration by the definition to show अब हमें क्या शो करना है? To show f of f belongs to Riemann integrable of a b ये आपको यहाँ पे शो करना है। Now we know that अब हम क्या जानते हैं यहाँ पे कि जो अपर रिमान इंटीग्रेशन होता है basically f of x d x is equals to upper Riemann integration क्या होता है? Infimum of UPF this is the infimum of UPF and जहाँ पे पी जो होता है वो ए बी से बिलोंग करता है। एंड हम यहाँ क्या जानते हैं, जब ये हमारे पास में रिज़ल्ट आ जाएगा यू ये जो है वो अपर और ये जो है यहाँ पे हम्म, ये हो जाएगा ए बी बार और ये हो जाएगा f of x d x that is equals to अब देखो ये क्या है? इन्फ्रीमम है। इन्फ्रीमम ऑफ़ यूपीएफ मतलब ये क्या होगा? इन्फ्रीमम है ना? इसका मतलब ये वाली चीज़ इन यूपीएफ से छोटी यूपीएफ का आपने इन्फ्रीमम ले लिया है। ये यूपीएफ के इन्फ्रीमम के बराबर है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? ये इन्फ्रीमम जो होता है, वो उस फ़ंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू या फ़ंक्शन की नॉर्मल वैल्यू से छोटा होता है, क्योंकि इन्फ्रीमम से सारी वैल्यूज़ बड़ी होती है तो ये क्या हो जाएगा? यूपीएफ से छोटा होगा। ये एक्चुअल में क्या आएगा? अगर आप यहाँ पे इसको समझने की कोशिश करें तो मैं क्या कर सकता हूँ? यहाँ पे लिख सकता हूँ this is less than equals to UPF सारे यूपीएफ के टर्म से ये छोटा होगा। इट मीन्स ये क्या हो जाएगा? यूपीएफ से छोटा हो जाएगा। सिमिलरली ये हो जाएगा इक्वेशन नंबर एट नाउ अब हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे? यहाँ पे बात करते हैं। सिमिलरली हम क्या लिख सकते हैं? इक्वेशन नंबर हम बात करते हैं नेक्स्ट तो lower Riemann sum lower Riemann integration sorry वो क्या होता है? Supremum of supremum of LPF तो सुप्रीमम की बात कर रहे हैं जहाँ पे पी जो है वो ए बी से बिलोंग कर रहा है। अब सुप्रीमम की बात कर रहे हैं तो सुप्रीमम तो ग्रेटर देन एलपीएफ हो जाएगा। सुप्रीमम सबसे बड़ा होता है। सुप्रीमम इन इस एलपीएफ वाले सेट के सारी वैल्यू सुप्रीमम से छोटी होगी। इसका मतलब क्या हो गया? Lower Riemann integration of f of x d x is greater than equal LPF तो this is equation number nine तो नाउ यहाँ से अगर मैं इक्वेशन नंबर नाइन को यहाँ पे क्या करता है? लाइक एक काम करते हैं, चलो इसको यहाँ पे आपको साइन चेंज कर लेते हैं इसका। तो ये हो जाएगा a bar b f of x d x is ये साइन चेंज करने पे माइनस एल पी एफ़ और ये हो जाएगा, ये हो जाएगा इक्वेशन नंबर नाइन अब क्या करो आप by equation number eight and nine इनको ऐड कर दो। इनको जब हम ऐड करेंगे तो upper Riemann integration of f of x d x minus ये क्या हो जाएगा lower Riemann integration f of x d x क्या हो जाएगा? ये भी देखो सेम साइन है तो क्या हो जाएगा? Less than equal less than equal UPF minus LPF क्योंकि साइन हमने चेंज कर दिया और ये हमने इसको ऐड कर दिया। अब देखो, जब एप्साइलन की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ये जो सारा कुछ है, ये हमने क्या कंसिडर किया है? ये हमारे पास में एप्साइलन जब हमारे पास में एप्साइलन Like basically Riemann integration का डिफरेंस लेना है। हमें क्या करना है, इसको प्रूव करना है इक्वल्स में। ये जो चीज़ है वो क्या है, जीरो से बड़ा है और एप्सिलॉन से छोटा है, ठीक है। और हम क्या जानते हैं, हमारे पास में हमको गिवन क्या है, given UPF minus LPF is less than epsilon. अगर ये एप्सिलॉन जीरो की तरफ टेंड करें, एप्सिलॉन बहुत छोटा हो जाए, तो उसका मतलब क्या होगा, ये डिफरेंस जीरो के इक्वल हो जाएगा। It means ये जीरो के इक्वल या जीरो के लेस देन हो जाएगा, या तो जीरो के इक्वल हो गया, जीरो से लेस देन हो जाएगा। It means ये क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये क्या हो जाएगा, A B bar f of x d x minus lower Riemann integration f of x d x less than equal zero हो जाएगा। ये टर्म जीरो की तरफ टेंड करेगा, this is also tending to zero, तो यहाँ पे ये जीरो हो जाएगा। It means we can say that, अगर मैं यहाँ से इसको लिखना चाहता हूँ तो ये हो जाएगा कि upper Riemann sum f of x d x, अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इसको इक्वल कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा यहाँ पे less than equal, less than equal हो जाएगा। और यहाँ पे हमारे पास में एक रिजल्ट होता है, एक सेकेंड, हाँ रिजल्ट तो ये होता है ना, रिजल्ट होता है ना ये वाला, अगर हम इसके रिजल्ट की बात करते हैं, देखो अच्छा यहाँ से तो क्या आ रहा है, एक सेकेंड रुको, यहाँ से हमको क्या मिल रहा है कि upper Riemann integration f of x d x is less than equals to lower Riemann integration f of x d x. ये एक हमको यहाँ से मिल रहा है इक्वेशन नंबर टेन। बट हमारे पास में एक रिजल्ट होता है कि ए अपर Riemann Integration जो होता है वो always greater than equal zero होता है, f of x d x, ये इक्वेशन नंबर वन। तो इसका मतलब क्या, कॉन्ट्राडिक्शन हो गया यहाँ और यहाँ, जब ये दोनों बराबर होंगे तब भी इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर पाएंगे। तो ये हो जाएगा f of x d x is equals to f of x d x, यानी कि अपर रिमान और ये हो जाएगा Riemann इंटीग्रेबल, यानी कि हम क्या लिख देंगे, function belonging to Riemann integrable of R A B. ऐसे हम क्या कर सकते हैं, इसकी necessary and Sufficient Condition को हम यहाँ पे प्रूफ कर सकते हैं। So this is all about the, uh, basically यहाँ पे जो हमने पूरा डिस्कस किया है इसके बारे में। और यहाँ पे आप ना ऐसा भी लिख सकते हो, जब हमारे पास में रिजल्ट है तो, uh, आप इसको इक्वल कर देंगे, लाइक बात वही है ना, अपर रिमान सम जो है वो उसके इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो necessary and Sufficient Condition है, पहले आपने Riemann Integration लिया, फिर उसकी कंडीशन प्रूव किया कि यूपीएफ माइनस एलपीएफ एप्सिलॉन से छोटा और जीरो से बड़ा होना चाहिए। फिर हमने इस कंडीशन को लेके उसको Riemann integrable proof किया। सो इस टाइप से आप necessary and sufficient दोनों कंडीशन को यहाँ पे समझ सकते हैं। So thanks for watching my video, keep watching MS Maths and इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.